व्हाट्सअप गाइस, इस वीडियो में हम लोग agriculture के क्वेश्चंस कवर करेंगे, प्लस पॉलिटी के क्वेश्चंस कवर करेंगे और Environment के क्वेश्चंस भी कवर करेंगे, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान जिसको सी एस आर आई बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, ये कहाँ पे है? कोयम्बटूर में है, तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु कोयम्बटूर में है। केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान जिसको सी सी आर आई बोलते हैं, ये कहाँ पे? नागपुर में है, ठीक है। ये आपके जितने भी संस्थान हैं आपको ये सब याद करने हैं, ठीक है, फुल फॉर्म सहित। इसके क्वेश्चंस आते हैं, बहुत कंफ्यूजिंग होता है, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन। तो देखिए भारत, भारत के किस प्रदेश में दलहन का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो उत्तर प्रदेश में, ठीक है, सर्वाधिक। फिर देखिए टिक्का रोग जो है, ये रोग के क्वेश्चन भी बहुत आते हैं। टिक्का रोग किससे संबंधित है? कौन से फल से? मूंगफली से संबंधित है, ठीक है। हरित बाली रोग जो है ये किससे संबंधित है? बाजरा से संबंधित है, ठीक है। ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? दूध विकास से संबंधित है। सेलुलोज किसका बना होता है? तो ग्लूकोज का बना होता है। विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? तो इक्कीस मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? तो चिपको आंदोलन संबंधित है हरे वृक्ष को काटने से रोकने हेतु, ठीक है। फिर देखिए मेरिनो किसकी नस्ल है? भेड़ की नस्ल है, ठीक है। रानीखेत रोग किससे संबंधित है? मुर्गी से संबंधित है। मैं बता रहा हूँ कि रोग से जितने भी क्वेश्चन है रोग के, ये रोग वाला आपको आना चाहिए, ठीक है। फिर देखिए दूध को किस ताप पर पाश्चराइज किया जाता है? तो बासठ डिग्री सेल्सियस पर किया जाता है। नेक्स्ट देखिए पादप प्रकाश संश्लेषण जिसको फोटोसिंथेसिस बोलते हैं, ठीक है, इंग्लिश में, के दौरान किस गैस का विमोचन होता है? तो ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन गैस लिबरेट होती है, ठीक है, रिलीज होती है। नेक्स्ट देखिए संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, ठीक है। नेक्स्ट देखिए संविधान सभा के अस्थायी अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा जी। और स्थायी की अगर बात कर लेता तो राजेंद्र प्रसाद जी, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निर्माण के लिए प्रारूप समिति की आ, का अध्यक्ष किन्हें बनाया गया था? तो ड्राफ्टिंग, ड्राफ्टिंग कमेटी थी, उनका चेयरमैन किसको बनाया गया? अंबेडकर जी को बनाया गया था। भारतीय संविधान सभा के उद्देश्य प्रस्ताव को किसने प्रस्तुत किया था? पंडित नेहरू ने किया था, ठीक है, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को जिसको, जिसको बोलते हैं। फिर देखिए नेहरू रिपोर्ट को कितने, किसने प्रस्तुत किया था? मोतीलाल नेहरू ने, ठीक है। फिर देखिए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम जिसे बोलते हैं, ठीक है, ये कब आया, किस वर्ष पारित हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस में, ठीक है। इस तरह एक सिमिलर क्वेश्चन मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम, ठीक है, ये कब आया था? उन्नीस सौ नौ में आया था, ठीक है। फिर देखिए प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली किस अधिनियम के अंतर्गत लागू हुई थी? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, ठीक है, भारत, भारत सरकार अधिनियम नौ सौ नौ, सॉरी उन्नीस सौ नौ, ठीक है। इसमें क्या हुआ था? इसी की वजह से ही द्वैत शासन प्रणाली लागू हुई थी, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान में सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े वर्ग की उन्नति और अनुसूचित जाति तथा जनजाति के विशेष प्रावधान किस धारा में अंतर्गत है? तो देखिए धारा पंद्रह, ठीक है, आर्टिकल, क्योंकि आर्टिकल फोर्टीन टू एटीन, ठीक है, राइट टू इक्वलिटी, ठीक है, तो इक्वलिटी के लिए ही है, ठीक है। फिर देखिए संविधान द्वारा नागरिकों को दिए गए मौलिक अधिकार किस अध्याय में और किन अनुच्छेद में दिए गए हैं? तो देखिए फंडामेंटल राइट्स किसमें दिए गए हैं? आर्टिकल थर्टी ट्वेल्व से थर्टी टू तक दिए गए हैं, ठीक है, बस यही क्वेश्चन है। देखिए मौलिक अधिकारों किस संशोधन समिति, अब देखिए एक बार क्या हुआ था, फंडामेंटल राइट्स को अमेंड जब किया गया था, संशोधन जब किया गया था, तो एक विवाद हुआ था, ठीक है, तो उस, उस विवाद को किस नेम से, कौन से नाम से जाना जाता है और ये कब हुआ था पहली बार, ठीक है, प्रथम विवाद जो हुआ था सर्वोच्च न्यायालय में, तो शंकरी प्रसाद केस, शंकरी प्रसाद केस के नाम से जाना जाता है, उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, ठीक है, यही क्वेश्चन है, ठीक है। फिर देखिए थर्टीन, अस्पष्टता जिसको, जिसे बोला जाता है छुआछूत का अंत संविधान में अपने तृतीय अध्याय में किस अनुच्छेद के अंतर्गत करता है? तो आर्टिकल सेवनटीन, ठीक है, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ आर्टिकल fourteen to eighteen right to equality, ठीक है, उसी में आता है ये अनटचेबिलिटी वाला। फिर देखिए किस अधिकार को मौलिक अधिकारों की श्रेणी से निकाल दिया गया है, ठीक है, तो संपत्ति का अधिकार है, ठीक है, राइट टू प्रॉपर्टी। फिर देखिए भारतीय संसद को कुल मूल अधिकारों संबंध हेतु संशोधन द्वारा पारित किया गया है, तो चौबीसवां संशोधन है, ठीक है ये। फिर देखिए भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकारों को संशोधित करने का अधिकार किसको है? तो केवल संसद को है, ठीक है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए निम्न में से कौन सी बकरी की नस्ल नहीं है? तो मेवाती नहीं है, ठीक है। फिर देखिए दूध का रंग हल्का पीला क्यों होता है? तो कैरोटीन के कारण, ठीक है, कैरोटीन के कारण होता है। फिर देखिए निम्न में से किस फसल की कृषि मात्र उत्तरी गोलार्ध में ही सीमित है? तो चुकंदर, ठीक है, चुकंदर। नेक्स्ट देखिए पोटवार जो पठार है ये कहाँ पे है? पाकिस्तान में है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अभी तक कौन सी पंचवर्षीय योजना पूरी तरह असफल रही है? तो तृतीय, ठीक है, जो थर्ड प्लानिंग था, तीसरी जो प्लानिंग थी थर्ड प्लान, ये पूरी तरह फेल हुई। क्यों? पाकिस्तान के, के साथ युद्ध हुआ उन्नीस सौ पैंसठ का और चीन के साथ जो युद्ध हुआ था इसकी वजह से ये पूरी तरह फेल हुई है, ठीक है, असफल। नेक्स्ट देखिए निम्न में से किस उद्योग में गंधक का सर्वाधिक मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है? तो रसायन उद्योग, ठीक है, रसायन उद्योग। नेक्स्ट देखिए जनगणना दो हज़ार एक के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में किसकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश के बाद दूसरी है? ठीक है, महाराष्ट्र, ठीक है, सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन, उसके बाद महाराष्ट्र की। फिर देखिए ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेल्स कहाँ पे स्थित है? तो यूएसए में स्थित है, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। फिर देखिए सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तो बुध ग्रह है। ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है। फिर देखिए भारत में निम्न में से सबसे बड़ा पोत प्रांगण कहाँ पर है? कोच्चि में है, ठीक है। फिर देखिए बैरोमीटर के पाठ्यांक में अचानक, देखिए अगर ये बैरोमीटर का में अगर अचानक गिरावट आ जाती है, ठीक है, जो इसका पाठ्यांक है, तो ये क्या आइडेंटिफाई करता है? आइडेंटिफाई करता है कि तूफान आने वाला है, ठीक है।
फिर देखिए, निम्न निम्नलिखित में से कौन सा एक तारा पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है? तो सूर्य तारा, ठीक है। और सूर्य के बाद है प्रॉक्सी सेंचुरी, ठीक है। फिर उसके बाद है अल्फा सेंचुरी, ठीक है। ये तीनों मैं आपको बता दे रहा हूँ। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन गाय की द्विकाजी नस्ल नहीं है? तो साहीवाल, ठीक है, साहीवाल नहीं है, ठीक है, ये वाला साहीवाल नहीं है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सी बगानी फसल नहीं है? तो चावल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, सारगैसो सागर निम्न में से कहाँ स्थित है? तो अटलांटिक महासागर, ठीक है। फिर भारत में सर्वाधिक लंबाई वाला रेलवे प्रखंड कौन सा है? उत्तर रेलवे। फिर शिवस शिव समुद्रम जल प्रपात किस नदी पर स्थित है? तो कावेरी पर स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, लिंगानुपात जो 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में किस राज्य में लिंगानुपात सर्वाधिक वृद्धि किसमें हुई थी? क्योंकि देखिए 2001 की बात हो रही ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में हुई थी, ठीक है। फिर देखिए, भारत में निम्न में से किस राज्य में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? झारखंड। ये उत्पादक जो उत्पादन वाला होता है सर्वाधिक, ये आपको याद होना चाहिए इसके क्वेश्चंस, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, भारी मोटर गाड़ियों के लिए डीजल तेल को प्राथमिकता दी जाती है क्योंकि सस्ता ईंधन व्यय होता है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा महाद्वीप प्यासी भूमि का देश कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट देखिए, भारत में जस्ते का अधिनियम उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? तो राजस्थान है, ठीक है। फिर देखिए, निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है? ये ज्वार भाटा पूर्णिमा में आते हैं, ठीक है। ये बस आपको समझना कि जो टाइड्स आती है वो पूर्णिमा में आती हैं। एक क्वेश्चन ये है कि जो इंदिरा गांधी नहर है, इंदिरा गांधी कैनाल है, कौन सी नदी में है? तो सतलज से, ठीक है, सतलज से ब्यास में है, ठीक है। सो ये हमारे सारे क्वेश्चंस हो गए हैं, ठीक है, इस वीडियो के। Thanks for watching guys. अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।